जहाँ एक तरफ जिद पर अड़े हुए हैं बाइडेन तो वहीं उनकी ही पार्टी में दो फाड़ हो गया है। जानेंगे किसकी लॉटरी लगने वाली है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत की वजह से चाइना बहुत खुश हो गया है और भारत को भारत की बार बार बड़ाई कर रहा है। जानेंगे Geopolitics में क्या कुछ चल रहा है, जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव 2024 लड़ने की जिद पर अड़े बेरासी साल के जो बाइडेन को लेकर डेमोक्रेटिक पार्टी में दो फाड़ हो गया है और कई ऐसे नेता हैं जिन्होंने खुलकर बाइडेन की दावेदारी का विरोध करना शुरू कर दिया है। 27 जून को अटलांटा में आयोजित सीएनएन की बहस में डोनाल्ड ट्रंप से चारों खाने चित होने वाले जो बाइडेन के खिलाफ डेमोक्रेटिक सांसदों के भीतर से विरोध की आवाजें बुलंद हो चुकी है। डेमोक्रेटिक सांसदों का कहना है कि 5 नवंबर को होने वाले चुनाव के रास्ते से बाइडेन को खुद हट जाना चाहिए। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक डेमोक्रेटिक पार्टी के कम से कम पाँच सांसदों Jerry Nadler, Mark Takano, Joe Morelle, Ted Lieu और एडम स्मिथ ने ट्रंप से मुकाबला हारने को लेकर बाइडेन की आलोचना की और उन्हें चुनाव से हटने का आह्वान किया। 27 जून को डोनाल्ड ट्रंप से पहले बहस में बुरी तरह हारने के बाद बाइडेन ने भी माना कि वो रात काफी बुरी रात थी, लेकिन उन्होंने कहा कि वो केवल तभी छोड़ेंगे पद जब सर्वशक्तिमान भगवान नीचे आ जाएँगे और ऐसा करने को कहेंगे। यानी जो बाइडेन जीत पर अड़े हुए हैं, जबकि दूसरी तरफ उनकी अप्रूवल रेटिंग लगातार गिरती जा रही है, जिससे उनके अपने पार्टी के सहयोगियों ने उनके स्वास्थ्य और अगले चार वर्षों तक देश पर शासन करने की उनकी क्षमता पर सवाल उठाना शुरू कर दिया है। वहीं America की राजनीति में चर्चा इस बात को लेकर भी हो रही है कि अगर बाइडेन राष्ट्रपति चुनाव की रेस से हटते हैं तो उनकी जगह डेमोक्रेटिक पार्टी से कौन उम्मीदवार हो सकता है। और इस चर्चा में जो पहला नाम सबके सामने आता है वो नाम है कमला हैरिस का। डेमोक्रेटिक पार्टी में ये संभावना बढ़ रही है कि उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को ट्रंप के खिलाफ रेस में जो बाइडेन की जगह लेनी चाहिए। रॉयटर्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक, जिसमें शीर्ष डेमोक्रेट्स का हवाला दिया गया है, उसमें कहा गया है कि कमला हैरिस राष्ट्रपति जो बाइडेन की स्वाभाविक उत्तराधिकारी होंगी अगर बाइडेन बढ़ते दबाव के आगे झुक जाते हैं और 2024 के चुनाव में। रॉयटर्स के मुताबिक, जिसमें शीर्ष डेमोक्रेट का हवाला दिया गया है, उसमें कहा गया है कमला हैरिस राष्ट्रपति जो बाइडेन की स्वाभाविक उत्तराधिकारी होंगी अगर बाइडेन बढ़ते दबाव के आगे झुक जाते हैं और 2024 के चुनाव में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार के रूप में अपना पद छोड़ देते हैं। लेकिन जो बाइडेन ने न सिर्फ रेस में बने रहने की कसम खाई है, बल्कि ये भी दावा किया है कि वो डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जीत हासिल करेंगे। अमेरिकी संसद के अल्पसंख्यक नेता हमीद जेफरीज ने 27 जून की बहस के बाद उभरती राजनीतिक स्थितियों पर चर्चा करने के लिए प्रतिनिधि सभा में अपनी पार्टी नेताओं की एक वर्चुअल बैठक बुलाई थी। The New York times के अनुसार वर्चुअल मीटिंग को बाइडेन की उम्मीदवारी की प्रैक्टिकल तरीके से क्या है, इसको इनपुट लेने के लिए कहा गया। और रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि वर्चुअल कॉल से पहले यह स्पष्ट था कि डेमोक्रेट्स मजबूती से मान रहे थे कि बाइडेन को रेस से हट जाना चाहिए। The New York times की रिपोर्ट में कहा गया कि सशस्त्र सेवा समिति के रैंकिंग सदस्य कांग्रेसी स्मिथ ने कहा है कि बाइडेन के जाने का समय आ गया है। इस कॉल से परिचित दो लोगों के मुताबिक चार अन्य कांग्रेसियों ने भी यही बात दोहराई है। उनका मानना है कि बाइडेन के लिए रेस से पीछे हट जाने का समय आ गया है। वॉशिंगटन पोस्ट ने बताया कि ल्यू हाउस डेमोक्रेटिक नेतृत्व में सबसे सीनियर नेता था, जिन्होंने बाइडेन को फिर से चुनाव न लड़ने के लिए दबाव बनाने का समर्थन किया। इस घटनाक्रम ने बाइडेन के समर्थन की दीवार में एक बड़ी दरार पैदा कर दी, जिससे हाउस डेमोक्रेट्स की संख्या सार्वजनिक रूप से या निजी तौर पर यह कहने लगे कि उन्हें पद छोड़ देना चाहिए। करीब दस ऐसे नेता हैं जिन्होंने मजबूती से बाइडेन के खिलाफ आवाज उठाया है और इन नेताओं में न्यायपालिका, सशस्त्र सेवा, खुफिया समितियों के शीर्ष डेमोक्रेट शामिल हैं। वहीं दल बदल ने बाइडेन के आगे के रास्ते को और मुश्किल बना दिया है, लेकिन वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में कहा गया है कि अपने खिलाफ उठती आवाजों को लेकर बाइडेन प्रशासन अब विद्रोही रवैया अपना रहा है। उन्होंने जोर देकर कहा है कि बाइडेन ही इस रेस में है। बाइडेन रविवार को पेंसिल्वेनिया में थे और रैली को संबोधित कर रहे थे और अलग-अलग राज्यों के डेमोक्रेटिक प्रतिनिधियों से मुलाकात करके अपने समर्थन भी जुटा रहे थे। अब देखने वाली बात होगी, बड़ा रोचक हो जाएगा जिस तरीके से चुनाव हुआ है। हालाँकि आपको बता दूँ, ये जो चुनाव इस वक्त चल रहा है, इस तरीके के चुनाव में आशा के विपरीत आंसर आ रहे हैं और शायद जो नहीं सोचा गया था कुछ उस तरीके की चीजें हो रही है, जैसे कि फ्रांस में भी बदलाव आया है। ऐसे में कहना बड़ा मुश्किल है कि क्या होगा। अब चूँकि बहुत सारी चीजें किसी देश के चुनाव को निर्धारित करने लगी हैं। वहीं दूसरी तरफ चीन का सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स इन दिनों अपने मुंह मियां मिट्ठू बन रहा है। ग्लोबल टाइम्स का दावा है कि भारत अब चीनी तकनीशियनों तकनीशियनों के लिए वीजा मानदंडों को आसान बनाने की योजना बना रहा है। चीनी मीडिया ने इस दावे को दोनों देशों के बीच सीमा संघर्ष के बाद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के तहत खराब हुए द्विपक्षीय संबंधों के बीच एक सकारात्मक लेकिन दुर्लभ संदेश बताया। ग्लोबल टाइम्स ने एक चीनी विशेषज्ञ और उद्योग के अंदर अंदरूनी सूत्रों के हवाले से कहा कि ये कदम इस तथ्य को दिखलाता है कि भारत के लिए अपने उद्योग विकास को बढ़ावा देने के लिए चीन के साथ मजबूत संबंध बनाना सबसे अच्छा तरीका है। ग्लोबल टाइम्स ने इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि भारतीय उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के सचिव राजेश कुमार सिंह ने बताया है कि भारत सरकार चीनी टेक्निकल लोगों के लिए वीजा आवेदनों को संसाधित करने के लिए एक रूपरेखा पर काम कर रही है ताकि उनके लिए भारत आना आसान हो सके, क्योंकि इन श्रमिकों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए गैर उत्पादन लिंक प्रोत्साहन योजना यानी कि पीएलआई क्षेत्रों में आवश्यकता है। हालाँकि अधिकारी ने कहा कि अंतिम निर्णय अभी नहीं लिया गया है, क्योंकि भारत का गृह मंत्रालय और विदेश मंत्रालय अंतिम निर्णय लेगा। चीनी मीडिया का दावा है, वर्तमान में कई चीनी टेक्नीशियन को भारत में वीजा प्राप्त करने में कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि भारत सरकार ने चीन से अलग होने की कोशिश करते हुए चीनी व्यवसायों पर नकेल कसने के लिए राजनीतिक रूप से प्रेरित प्रयास किया है। इसका असर भारतीय कंपनियों पर पड़ा है, जो काम करने के लिए योग्य कर्मचारियों को खोजने के लिए संघर्ष कर रही है। ग्लोबल टाइम्स ने ताना मारते हुए कहा है कि भारत का मानना है कि चीन से अलग होने से भारत में उद्योगों का स्थानांतरण हो सकता है और स्थानीय उद्योगों के विकास को बढ़ावा। अपनी रिपोर्ट में ग्लोबल टाइम्स ने भारत में व्यापार से जुड़े एक वरिष्ठ सूत्र के हवाले से दावा किया है कि तथ्य बताते हैं भारत चीन से अलग होने को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। खैर, अब यहाँ पर ये बहुत कारणों से खुश नजर आ रहे हैं, क्योंकि भारत का एक पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है। ये बात इन्होंने जो कहा है गलत नहीं कहा है। काफी लंबे समय से भारतीय कंपनियों में चाइना की टेक्नीशियन और वर्कर काम करते आ रहे हैं। ऐसे में तुरंत से अगर चाहा जाए कि उन्हें निकाल दिया जाए या उनसे व्यापार व्यवसाय को बंद कर दिया जाए तो वो संभव नहीं होगा। और दूसरी बड़ी बात यह है कि चाइना के लिए ये बड़े जीवन दान से कम नहीं है, इसलिए क्योंकि जिस तरीके से इकोनॉमी चल रही है, America के साथ इसके पंगे जिस लेवल के चल रहे हैं, स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं जिसमें ये दिखा रहे हैं कि देखिए America रिश्तों को मिटाता जा रहा है और चाइना इस रिश्ते को बनाए रखना चाह रहा है। तो यहाँ पर चीज़ें स्पष्ट होती हुई दिख रही हैं कि इनकी इकोनॉमी के लिए व्यापार बहुत ज़रूरी है और ये चाहते हैं कि भारत के साथ भी व्यापार फिर से सुचारू रूप से चले। स्क्रीन पर आप चाइना डेली की एक रिपोर्ट देख सकते हैं। भारत में चीन के राजदूत का स्वागत जब उनके ही ग्रुप के लोगों के द्वारा किया गया तो उन्होंने कहा कि हमें एक दूसरे के ऊपर विश्वास बनाने की ज़रूरत है, एक दूसरे के साथ सहयोग बढ़ाने की ज़रूरत है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर ज़रूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबर के साथ।